TCS ने अपने नतीजे घोषित किए हैं। एक बार शरद से पहले समझ लेते हैं कि TCS के नतीजे कैसे रहे, क्या कुछ इंपॉर्टेंट वहाँ पर कमेंट्री में निकल कर आया और बाद में हम आपको ये भी बताएंगे कि brokerage house क्या कह रहे हैं नतीजों पर। तो शरद हमारे साथ बड़े बने हुए हैं। शरद, सबसे पहले तो ये बताइए कि TCS के जो नंबर्स आए हैं कैसे रहे?
Q2 नंबर्स में एक्सपेक्टेशंस को बीट किया गया है। सीसी ग्रोथ जो होती है, कांस्टेंट करेंसी ग्रोथ, आप सीक्वेंशियली देखें तो चार परसेंट का था और अनुमान लगभग थ्री पॉइंट टू परसेंट का था, तो यहाँ पे एक अच्छी बीट देखने मिली है। इसके अलावा मार्जिन जो था चौबीस परसेंट था और एक्सपेक्टेड ऑलमोस्ट twenty three point nine percent था, तो थोड़ी सी जो अनुमान से बेटर नंबर्स देखने मिले। लेकिन जो अहम पांच बात है जिस पर हम फोकस करेंगे वो सबसे पहला है कि जो हायरिंग और डील विन्स है अभी भी जो है रिफ्लेक्ट कर रहे हैं कि डिमांड में थोड़ी स्लो डाउन ज़रूर देखने मिल रही है। हालांकि मैनेजमेंट की कमेंट्री में ऑफकोर्स उन्होंने कहा है कि डिमांड स्ट्रांग है देखने मिल रही है और पच्चीस परसेंट का मार्जिन ऑन ट्रैक रहेगा एफ वाई ट्वेंटी थ्री की एंड को लेके। और इसके अलावा क्लाइंट्स का जो है अभी भी कॉशियस होगा, स्पेशली बड़े जो डील साइज होते हैं उसको लेके, तो अभी भी जो है ऑप्टिमिज्म भी है और कॉशियसनेस दोनों है। डील विन सपाट रहे हैं, ऑलमोस्ट eight point one billion dollars का रहा है। एट्रिशन रेट्स जो है हाई पे है twenty one point five percent पे। हालांकि मैनेजमेंट कह रहे हैं कि एट्रिशन पीक हो गया है, तो एक बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपिंग स्टेटमेंट आई है यहाँ से और इसको क्या इम्पैक्ट होता है इस पे ज़रूर जो है फोकस रहने वाला है। लेकिन ओवरऑल अगर नतीजे की बात करें, देश की सबसे बड़ी IT company के जो नतीजे आए हैं ये जो है स्ट्रीट को जो है बहुत एक पॉजिटिव सरप्राइज़ मिला है। और कल जो है इन्फोसिस की एडीआर और ये सारे स्टॉक्स भी जो थे जो पोस्ट मार्केट के बाद यूएस में भी है एक अच्छी ग्रोथ देखने मिली थी।
हम्म, बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद शरद आपका ये सारी जानकारी देने के लिए। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग नंबर्स आए, अनुमान जो हम कर रहे थे उससे काफ़ी बेहतर नंबर आए, हर पैरामीटर्स पर हमने देखा। अट्रिशन और डील को लेकर, ऑर्डर बुक को लेकर यहाँ पर नंबर्स सपाट रहे हैं, अट्रिशन में बढ़त देखने को मिली है, आ, लेकिन यहाँ पर भी मैनेजमेंट ने गाइडेंस दे दिया है कि आने वाले समय में सुधार ही देखने को मिलेगा। लेकिन बाकी सारे फ्रंट्स पर हमने देखा कि नंबर्स काफ़ी अच्छे आए हैं और मैनेजमेंट कमेंट्री भी जो इस बीच निकल कर आई वो भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। कल नतीजों के पहले ही हमने इनफैक्ट देखा था कि TCS में अच्छी मजबूती आई थी, करीब करीब दो परसेंट की तेज़ी TCS में देखने को मिली। अब देखना होगा आज किस तरह से ओपनिंग देखने को मिलती है। आ, लेकिन एक बार ये जान लेते हैं कि TCS पर brokerage house की रिपोर्ट्स क्या कह रहे हैं, आ, उनका क्या मानना नतीजों पर। और वामाक्षी हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरी जानकारी लेकर। वामाक्षी गुड मॉर्निंग, बताइए TCS के नतीजों पर ब्रोकरेज क्या कह रहे हैं?
जी बिल्कुल, गुड मॉर्निंग पूजा। सो TCS पर चार ब्रोकरेजेस आई है और उसमें से तीन ब्रोकरेजेस का मानना है कि उन्होंने आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी है और सिर्फ एक ही ब्रोकरेज ने बिकवाली की राय दी है। तो अगर हम एक बार एक ब्रोकरेज के टारगेट्स आपके सामने रखेंगे, मक्वायरी की तरफ से आउट परफॉर्म की राय आ रही है और सबसे हाईएस्ट टारगेट प्राइस है ब्रोकरेजेस के बीच one four thousand one का टारगेट प्राइस दिया है मक्वारी ने। बर्नस्टीन की तरफ से भी आउट परफॉर्म की राय आ रही है, 3850 का टारगेट प्राइस रखा है। सीएलएसए ने टारगेट प्राइस रखा है 3450 और सिटी की तरफ से बिकवाली की राय 2900 का टारगेट उन्होंने दिया है। आइए देखते हैं ब्रोकरेजेस का क्या कहना है। सिटी का मानना है कि टीसी, TCS की जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ग्रोथ थे वो अनुमान से काफ़ी मजबूत आए हैं। यूके का जो बिजनेस था वहाँ एक्सेलरेशन मिला है। इंडिया फ्रंट पर भी काफ़ी मजबूत ग्रोथ नजर आई है। अमेरिका में थोड़ा हमने हल्की सी गिरावट देखी और यूरोप फ्लैटिश रहा है तिमाही दर तिमाही आधार पर, मगर मैक्रो कंसर्न जो है कंपनी के वो अभी भी बरकरार है, जिसके चलते सिटी ने TCS पर बिकवाली की राय दी है। मक्वारी का मानना है कि नेट हायरिंग लो था मगर काफ़ी अट्रिशन के रिलेटेड था। इसके ये सारे फैक्टर्स के बावजूद वो TCS को प्रेफर करते हैं इन्फोसिस के ऊपर और मक्वारी ने सबसे हाईएस्ट टारगेट प्राइस दिया है 4150 का और आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी है। बर्नस्टीन का क्या मानना है, उनके मुताबिक जो डील विन्स हुए थे सेकंड क्वार्टर में वो काफ़ी मजबूत थे। इबिटा मार्जिन भी इनलाइन आए हैं, 24% और है और यहाँ पर 90 बेसिस पॉइंट्स का तिमाही दर तिमाही आधार पर ग्रोथ देखने मिला है। इसी के चलते उन्होंने एफ वाई ट्वेंटी थ्री और 24 दोनों के ईपीएस अनुमान को करीब एक से दो प्रतिशत तक बढ़ाया है और इसी के चलते बर्नस्टीन ने TCS पर अपनी आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी है। सीएलएसए का मानना है कि जो TCS के नतीजे थे वो इन लाइन थे एक्सपेक्टेशंस के। Long term demand outlook soft है मगर कोई कुछ चिंतादायक नहीं है। मार्जिन मैनेजमेंट में काफ़ी बढ़ता हुआ कॉन्फिडेंस नज़र आ रहा है और वो काफ़ी कंस्ट्रक्टिव है स्टॉक को लेकर, तो जिसके चलते सीएलएसए ने TCS पर आउट परफॉर्म की राय बरकरार रखी है।
काफ़ी बुल वर्सेस बेयर देखिए सिनेरियो बन रहा है TCS में। आ, एक रिपोर्ट सिटी की नेगेटिव आ रही है, सेल रेटिंग बरकरार रखे और टारगेट भी देखिए जो करंट मार्केट प्राइस है उसके नीचे का दे रहे हैं 2900 का। वहीं दूसरी तरफ मैक्वायरी की रिपोर्ट काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, आउट परफॉर्म की राय बरकरार है, लक्ष्य 4150 का दे, दे रहे हैं। तो काफ़ी मिलीजुली रिपोर्ट आ रही है TCS के नतीजों को लेकर। मैनेजमेंट का कहना है, मैनेजमेंट की तरफ से जो कमेंट्री आ रही है वो भी काफ़ी मिक्स्ड निकल कर आ रही है, ये मानना है कुछ रिपोर्ट्स का। तो चलिए ये तो है TCS पर रिपोर्ट, लेकिन इसके अलावा भी।